Learners, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन लेकर आई हूँ। स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है, इस पैंडेमिक टाइम में, इस कोरोना पीरियड में आपकी स्टडीज़ सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट हो रही है। आप स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, आपको घर में रहकर सेल्फ स्टडी करनी होती है। तो हमारी जो दिल्ली गवर्नमेंट है उसने एक बहुत अच्छा स्टेप उठाया और जो students social media WhatsApp use नहीं कर पा रहे हैं उनसे कैसे कनेक्ट हो पाए, इसके लिए हमारे education minister mister Manish Sisodia ने बहुत ही अच्छा सोल्यूशन, उनकी टीम ने बहुत ही अच्छा सोल्यूशन निकाला है कि जो स्टूडेंट्स व्हाट्सएप यूज़ कर रहे हैं उनको वर्कशीट्स भेजी जाएंगी, जिससे आप लोग घर पे ही उस WRKSHEET को सो-, सॉल्व करेंगे और फिर सॉल्व करने के बाद उसे अपने टीचर के पास वापस भेजेंगे ताकि वो उसे चेक कर पाएँ कि आपने ठीक की है या नहीं। और जो स्टूडेंट्स व्हाट्सएप यूज़ नहीं करते हैं उन्हें पर्सनली फ़ोन करके वहाँ पर बुलाया जाएगा और WRKSHEET सौंपी जाएंगी और आपको वहीं पर समझाया जाएगा कि क्या करना है। मैं, मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स का फ़ोन आया क्योंकि जो वर्कशीट्स हैं department की वो हिंदी में हैं और स्टूडेंट्स जो ENGLISH MEDIUM के हैं वो चाह रहे थे कि उनको ENGLISH MEDIUM में उसको ट्रांसलेट किया जाए। तो मैं आप, आपको फर्स्ट WORKSHEET पूरी एक्सप्लेन कर रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। ये जो फर्स्ट WORKSHEET है ये आपके chapter 3 money and credit से है। इस वीक में इस चैप्टर को कंप्लीट किया जाएगा, जिसमें आपको 3 WORKSHEET आएंगी। ऑल्टरनेट डे पे आपको उन वर्कशीट्स को सॉल्व आउट करना, सॉर्ट आउट करना है और उसे वापस अपने टीचर के पास भेजना है। जिसमें सबसे पहले है barter system. Students, barter system क्या होता है? ये बहुत ही पुराना मेथड है जो सेंचुरीज से यूज़ किया जाता था। People exchange services and goods for other services and goods in return, यानी वस्तु के बदले में वस्तु का आदान प्रदान करना बार्टर सिस्टम कहलाता है। जैसे एक फार्मर है, इसके पास ग्रेन है, गेहूं है जो ये बेचना चाहता है और इसे एक मटके की ज़रूरत है, और ये एक पोट मेकर है जो मटके बनाता है और इसे अनाज की ज़रूरत है। तो ये अपना अनाज इसे देगा और इससे मटका खरीद लेगा। तो अनाज के बदले मटका is a barter system. I hope आपको क्लियर हुआ। सेकंड है डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स।
ये क्या है? जब जो बायर है और सेलर है दोनों अपनी चीज़ बेचने के लिए सहमत हों, both parties seller and buyer have to agree to buy and sell each other commodities. This is called double coincidence of wants. एक सिंपल से एग्जांपल से समझते हैं। ये एक फार्मर है जो ग्रेन प्रोड्यूस करता है और ये एक शू मेकर है जो शूज़ बनाता है। अब इस शू मेकर को ग्रेन की ज़रूरत है तो ये एक ऐसे व्यक्ति को ढूंढेगा जो अनाज बेचना चाहता है और जिसे जूतों की ज़रूरत है, और इसके लिए उस किसान का होना ज़रूरी है कि जो जिसके पैर में इसका बनाया जूता फिट हो जाए। यानी जब इसको एक ऐसा फार्मर मिल जाएगा जो अपना ग्रेन बेचना चाहता है और इसका शूज़ उसके पैर में भी फिट हो जाएगा, तो ये अपना शूज़ इसे बेच देगा और इसके बदले में उससे अनाज ले लेगा। ये होता है डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स, यानी इच्छाओं का दोहरा संयोग। जब हम एंशिएंट टाइम की बात करते हैं, जब बार्टर सिस्टम की हम बात करते हैं, तब उस समय पर मनी नहीं होता था। फिर धीरे धीरे हमने एक मनी को इन्वेंट किया कि कैसे हमने कॉइन्स बनाए, फिर उनको उस बार्टर सिस्टम को मनी ने रिप्लेस कर दिया। अब आपको कोई भी डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स की ज़रूरत नहीं है, यानी एक शू मेकर को अनाज खरीदने के लिए एक ऐसे किसान की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है जिसके पैर में उसका जूता फिट हो जाए और जो अपना अनाज भी बेचना चाहे। अब वो सिंपली अपने जूते को करेंसी यानी कि मनी में चेंज करेगा, किसी भी व्यक्ति को पैसे में बेचेगा और उस मनी से वो इजीली ग्रेन खरीद लेगा। तो जो मनी थी उसने जो क्रूशियल इंटरमीडिएट स्टेप था डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स का, उसको ख़त्म कर दिया। और जो पुराने टाइम पे हम करेंसी की फॉर्म में जो यूज़ करते थे वो मेटलिक कॉइन्स होते थे, सिल्वर के, गोल्ड के, कॉपर के। ये बहुत पहले की बात है, लेकिन आजकल in today's life we use the modern form of money. अब ये मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी क्या है? पेपर करेंसी हो गई, कॉइन्स हो गए, cheques, debit card, credit card, UPI, mobile and net banking, ये सब मॉडर्न फॉर्म है करेंसीज के जो हम यूज़ करते हैं। अब हम गोल्ड, सिल्वर, कॉपर के कॉइन्स यूज़ नहीं करते हैं। अब हमने ये मॉडर्न फॉर्म ऑफ करेंसी अपना ली है।
ये आपकी WRKSHEET थी। इसके बाद इन्हीं टॉपिक से जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किए हैं, आपसे क्वेश्चन आंसर्स पुट किए गए हैं। फर्स्ट है, what do you understand by barter system? आप बार्टर सिस्टम से क्या समझते हैं? सेकंड है, explain the term double coincidence of wants. ज़रूरतों का जो दोहरा संयोग है उसको एक्सप्लेन करिए। थर्ड है, gold coins are best examples of which form of money? Obviously old form of money, ancient form of money, and cheque is the best example of which form of money? Modern form of money. Last but not the least question है, how does the use of modern form of money make our life easier? कैसे जो मॉडर्न फॉर्म है मनी की उसने हमारी लाइफ को इजी कर दिया है, आपको एक्सप्लेन करना है। Here is the worksheet you can see, ये hindi medium में है। इस तरह से आपको, अ, department से मिली होगी और इसको मैंने पूरी तरह से ENGLISH में ट्रांसलेट किया है, इसके क्वेश्चंस को भी एक्सप्लेन किया है। आई होप आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी इससे। So thanks for watching.